तो आज हम लोग सीखें कि फोटोशॉप से कैसे एक ब्लैकनेट पिक्चर को कालर किया जा सकता है तो मैं इस इमेज को यूज करूंगा इसको कालराइज करूंगा तो चलिए शूर करते हैं तो फर्स्ट मैं इसको ड्राइग करके फोटोशॉप में लेता हूं ठीक है तो अगर बैक्राउंड लॉक या पर अगर बैक्राउंड दिखा है ठीक है इसको डॉबल क्लिक करके उके कर लीजिगा तो अल्डेडी मेरे लेयर जीरो दिखा रहा है तो मुझे कुछ करने की जुरूरत नहीं हूं अब शुरू करते हैं तो फर्स्ट काम होगा पेंटूल देना जिसका शॉट कार्ड है पी इसके फेस के हर एक पार्ट को अलग-अलग करना पड़ेगा पॉर्षन के जह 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 अलग-अलग कलर होगा वो पॉर्षन अलग करना होगा ठीक है तो मैं धरे-धरे पेंटूल यूश करूंगा और अब जब काम करेंगे तो जूम करके काम कीजिएगा तो उससे आपको डीटेलिंग देने में आसानी होगा टो जस्ट फर एक्जम्पल मैं जरफास्ट काम करूंगा जिससे के वीडियो शॉट हो पाए अगर गलती हो जाती है तो गौंट्रोल जेट अगर बहुत बार हो जाती है तो गौंट्रोल जेट ठीक है तो असे घिरी-धिरे करना होगा इसका मेन काम है कि जो पॉरिशन मतलब देखिए स्कीन का कलर से हमें तो मैं स्कीन को अलग से निकलूँगा आग का कलर अलग है बलाक तो इसको अलग से निकलूँगा तो ऐसे काम करते हैं ठीक है मैं पहले ही बोल देता हूँ मेरा काम उतना अच्छा नहीं होगा क्योंकि मैं फास्ट रहा हूँ अभी ठीक है फेदर एक देंगे यह आपर ठीक है उसके बाद ओके अब इस लिए को स्लिट करके कंट्रूल जेट सॉर्डी जे तो उसे क्या होगा देखिए अब देखिए सकते हैं कि जो फेस था और यह पूर्शन अलाग होगे चलाया ठीक है आई अन कर देता हूँ तो एंट जो मैंने काटा भी इसको आई अफ कर देता हूँ एगन मैं मेरा जो लेयर था में उसको में स्लिट कर लेता हूँ आप शर्ट करूँगा लेगन उससे पहले मैं आपको तरह कालराइस कैसे करते हूँ मैं दिखा देता हूँ तो मैंने अबी जो काटा उस पॉर्शन को सिलेट करके कंटल यू करूँगा ठीक है करके या पर से कलराइस इसको और कर दूंगा एंड हूँ में जारा सा चेंज इस करूँगा तो आपको दिखा दे रहा है मैंने कालर डालना स्टार्ट करती है तो ऐसे काम करेगा ऐसे देरे में इसमें कालर डालता जाऊँगा आप चैसा स्कीन कलर चाहिए अब सिलेट कर लीकरूँ अब thouबस नहीं तो अब देखिए क्या हुआ आपको का कलर भी इस्कीन की कलर में आ गया तो इसलिए इसको आपको नुबारा मिन लियर से अलग से काटना होगा ठीक है तो में लिए स्लेट करके मैं अभी आइब्रोस को अगर करतेता हूं तो जब यह आपर लाओं का स्लेट हो जाएगा ठीक है इसको ऐसे ठीने देते हैं यह वाला भी में करतेता हूं हो गया अब राइट क्लिक में के सेलेक्शन फेदर रेक और अगर ज्यादा बाहर की तरफ चला जाए तो तो Ctrl-Alt-R प्रेस करने से Refined Age Option खुल जाता है यह अपर से मैं जब Shipped Ages को कमा दूंगा तो Extra Ages मैंने जो जल्दी में एड कर लिया उसको घड जाएगा निया से मैं फेदर भी तो उससे मेरा Eyebrows अलग आ गया ठीक इसको मैं फेस के जो मास्ट था उसके ऊपर रख दूंगा ठीक है तो देखिए मेरे Eyebrows का जो कलर है वो आ गया अब मार्कीव टूल है यहापर मार्कीव टूल रेक्टेंगल इसको मैं राउंट इलीप मर्तिरी जो की राउंट शेप का आएगा इससे मैं Eye के उपर लेकर एक सेलेक्शन करूंगा इसको पहले में में सेलेट करके Ctrl-Z कर लेता हूं ठीक है मैं एक-एक करके करता हूं क्योंकि यह आपर एक option था जिससे मैं 2 कर सकता था अब एक में में को सेलेट करके Ctrl-Z तो मेरा एक left eye आगया और right eye आगया ठीक है मैं rename नहीं करना हूं जस्ट आपको दिखाना हूं तो अब उपर ले लेते हैं तो आई भी ठीक हो गया color अब lips की बारी एक पेंट टूल इमें सेलेट किया हूं आपको बाद में इस तरफ करने में अगर पारिशानी होती है तो आल्ट प्रेस करके handler को काड दीजिया ठीक है ऐसे ड्रैक करने से बस हो जाता है हां बस ट्रैक कीजिया हो जाएगा ठीक है तो अब अगर मेक सेलेक्शन फेदर वन तो जारा सा रिफाइंट कर जेता हूं मैं जारा ज्यादा ही कट गया था है तो इसको मुझे और साइड में लेना है अगर स्मूथ एड एड अगर कंट्रोल जेट फ्रम में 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 इमेंज से होगा ठीक है इसको भी मैं फेज बले हम असकी उपर टेख देता हूं और कंट्रोल यू उससे में कालर चेंज कर पाऊंगा सॉरी कलराइज अन करना पड़ेगा तो कौन सा देना है आप इसलिट कीजिए तो लड़का आए तो ज्यादा कलर नहीं होगा नादिं मेने साथ ठीक है तो ऐसे ही अब एक ब्लाक है वाइट इमेज को कलर जाएज कर सकते हैं तो मैं कर देता हूँ अब इस साइड हो गया अब इस साइड की बारी में एक सेलेक्शन दो साइड करने के बाद अगर आपको एक ही कलर दो साइड में जैसे का एक ही कलर होगा तो मैं अलग अलग से नहीं कर पाऊंगा ठीक है तो इसलिए मैं में में सेलेक्शन अभी नहीं करूंगा पहले मास कर लूंगा पिन तूल से अब राइट क्लिक मेक सेलेक्शन फेदर वन च्ट्रोल अल्ट आर रिफाइंड जड़ा सा स्मूध कर जेते हम फेदर हो गया अब कंट्रोल जेट स्वरी जे मुझे गलती हो जाती ये बोलने में कंट्रोल जे उसके बाद कंट्रोल यू कलराइज आप कौन सा कलरते है ठीक है तो ए वाला कलर ठीक है उसके बाद ओक है तो मैं टीशिट का कलर बलाक रहने देता हूं मैं अच्छा लग रहा है मैंने छोटा सो मिश्टेक किया मुझे अभी ध्यान आया कि आखों का ए पोर्षन इसकीन कलर हो गया तो इसको भी मास करना होगा पेंट्टूल से उसके बाद हो गया इस तरफ एंट अभी इस तरफ को करना होगा हो गया लेकिन में इमेज सेलेक्शन रहना चाहिए ठीक है जो सोर्स इमेज है अब में एक सेलेक्शन फेदर वण कंट्रूल अल्ट आर मैंने कुछ ज्यादा एकाट दिया इसलिए मुझे इसका साइट में जो पूर्षन हो चाहिए और भी फेदर जरा सा स्मूर्थ एगन कंट्रूल जेट तो यह मेरा फेज वाला है तो फेज के ऊपर रहना चाहिए बना नशो नहीं करेगा ठीक है तो ऐसे ही हम लोग एक ब्लाक अनुएट इमेज जो की इस तरब था इसको कलरेस्ट कर सकते हैं तो ट्रै कीजिया बहुत ही सिंपल है और आपको भी अच्छा लेएगा इसको करने में ठीक है तो देखने के लिए शुक्रिया जेटी की हिंदी और सास्क्राइब करना मद भूलियागा